बाढ़ और बारिश से पिछले कुछ दिनों में दुबई किस तरीके से त्रस्त था ये हम सबने देखा। एक ही दिन में किस तरीके से पूरा दुबई डूब गया। हालांकि अब स्थिति वहां पर जो है कंट्रोल में है, लेकिन अब सेम सिचुएशन चाइना में बनती हुई नजर आ रही है। देखिए, मौसम जानकार ये भी कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में स्थिति जो है चाइना के अंदर बहुत ज्यादा बिगड़ सकती है। या सबसे पहले मैं आपको अपडेट बता देती हूँ कि देखिए आखिर अभी जो है चाइना में स्थिति क्या कुछ है, क्योंकि देखिए भूस्खलन के साथ साथ वहां पर जमकर बारिश हो रही है, तूफान की आशंका भी जताई जा रही है। देखिए अपडेट ये कि मौसम के जानकार ये मानते हैं कि सदी में केवल एक ही बार जो है इस तरीके की बारिश होती है। बारह करोड़ से ज्यादा की आबादी जो है वो इस बारिश से प्रभावित होगी। इतना ही नहीं, इस बारिश के बाद जो प्रमुख नदियां हैं वहां की, उनका जलस्तर बहुत ज्यादा अभी से बढ़ना शुरू हो गया है और इसका जलस्तर का जो उम्मीद जताई जा रही है कि वो उन्नीस मीटर तक बढ़ने की संभावना है। देखिए वहां के रिपोर्ट्स क्या कह रही है, वहां के न्यूज चैनल्स जो है वो इस बात की जानकारी दे रही है कि सड़कें पूरी तरीके से वहां पर दरिया बन चुकी है, जो पार्क है वहां पे पानी भर चुका है, सड़क सड़कों पे जो गाड़ियां हैं उनकी रफ्तार पूरी तरीके से थम चुकी है, वहां पर गाड़ियां जो है वो नहीं जा रही है। इतना ही नहीं, एक सौ, हांगकांग के पास एक सौ सत्ताईस मिलियन लोगों की आबादी वाला जो क्षेत्र है यानी कि गुआंगडोंग क्षेत्र जो है वहां पर भारी बारिश के साथ साथ भूस्खलन जो है वो भी आया है, जिसकी वजह से स्थिति जो है वो और भी ज्यादा बिगड़ गई है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग ये भी कह रहा है कि आने वाले समय में और भी ज्यादा बदलाव हो सकते हैं, जिसकी वजह से बाढ़ की चेतावनी जो है वो जारी की गई है। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि देखिए कौन कौन सी वो नदियां हैं जहां पर पानी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। बेई नदी बेसिन में गुआंगडोंग से होकर गुजरने वाले जो तीन स्थान है, जो आसपास के तीन शहर है, उसके पास भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि अभी भी स्थिति वहां पर जो है वो इस तरीके की है कि अभी भी वहां पर बारिश हो रही है, लेकिन आने वाले दिनों में वहां पर और भी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। इतना ही नहीं, बारिश के बाद पानी का, नदी का पानी जो है वो खतरे के निशान से उन्नीस फीट ऊपर तक जाने की संभावना। आप ये समझिए कि आपने दिल्ली एनसीआर में देखा होगा कि आखिर जब दो से तीन फीट पानी ऊपर जाता है तो स्थिति जो है वो किस तरीके की हो जाती है। अगर नदी में डेंजर जोन से ऊपर उन्नीस फीट तक पानी जाएगा तो ऐसे में स्थिति जो है वो कितनी ज्यादा खराब हो जा सकती है। हालांकि ये भी मौसम विभाग कह रहा है कि ऐसी बारिश जो है वो पचास साल में एक बार होती है। इतना ही नहीं, अब अगर रेस्क्यू की बात करें तो बताया जा रहा है कि अस्सी हजार से अधिक लोगों का अब तक रेस्क्यू किया जा चुका है। उनकी जो टीम है वो लगातार ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। ग्वांगजो, गुआंगडोंग और शोगुआ ये वो इलाके हैं जो सबसे ज्यादा प्रभावित अभी तक क्षेत्र हैं और इसीलिए यहाँ से जो है लोगों को लगातार रेस्क्यू किया गया है। हालांकि अभी तक जो जानकारी मौसम विभाग ने दी है कि शाओगुआ में अप्रैल में लगभग छह सौ एम एम बारिश हो चुकी है, जबकि पिछले साल चार सौ एम एम बारिश हुई थी, यानी कि दो सौ एम एम जो है वो अब तक हो चुकी है और आने वाले दिनों में और भी जो है ये ज्यादा बारिश होगी। तो ऐसे में समझा जा सकता है कि आखिर चीन की स्थिति जो है वो कितनी ज्यादा बद से बदतर होती जा रही है। हालांकि आने वाले दिनों में चीनी साफ तौर पर कह रहे हैं कि हम स्थिति को कंट्रोल में कर लेंगे, क्योंकि सुरक्षाकर्मी जो है उनके वो लगातार ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। राहत बचाव कर्मी जो है वो ये लगातार कोशिश करें कि किसी भी तरीके से लोगों को प्रभावित क्षेत्रों से बाहर निकाला जा सके।